नमस्कार दोस्तों कंसेप्ट केंग में आपका स्वागत है दोस्तों पिछली वीडियो में बहुत देशक घाटी प्रयोजना को करा था जिसमें हमने देखा था कि डैम से रिलिटेड किस प्रकार के कोर्शन पूसेज आते हैं आज इस वीडियो में किर्शी वाले चैप्टर को पढ़ेंगे तो चलिए अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं देखें बहुत ही डायनेमिक चैप्टर है और करन्ट अफेर के पूंट ओफिस है बहुत इंप्रेंट है वाले चैप्टर देखें जो पहला कोर्शन है देखें इस तरहा है किया ने जो परमकल्च्छर होती है हमें बताना जिफ्ट में रखें है आपको बताना है कि इन मैं इसंहां ठीक है अगर आप हैश्ञा है और पहला पडबेंगे कि इस थाई किरसी आकית सब्सक्राइद Александ करता है कि नियुदू ध्वन आत कि उरता हृष्व करता में व्रद्धी हो सकती है किंतु इस तरह की परिगटना इस्थाई किरसी में द्रिष्टी कोचर नहीं होती है देखे हमें जो कंसेप्ट वाले कोशन होते हैं तो हमें उन स्टेटमेंट की तरफ जाना होता है जो पॉजिटिव होते हैं यह ध्यान में रखना आपको तो किन तु तरह की परिगटना इस्थाई किरसी में द्रिष्ट्ट कोचर नहीं होती है ठीक है और आप थड़ पढ़ेंगे पारमप्रिक राषानी किरसी अर्दसुस्थ को छेतरों में असानी से संभव है किन्ट ऐसे छेतरों में 0-3-3-4 वाला है कि पारमप्रिक राशानी कि सुसंगत है तो क्यों संभवन नहीं होगी थर्ड स्टेटमेंट तो आपका गलत है फॉर्थ पढ़ेंगे हम मल्च बनाने की पड़ता इस्थाई किर्सी से काफी महत्पून है किन्तु पारंपरिक रसानी किर्सी में ऐसी पड़ता अवसक नहीं है देखें फस्ट सेक्ड और क्योंकि और शेत्रों में तो थो सबसे पहलाब आपको आपको कर दीजे और डेलमिनेट कर देजें तो फस्ट आपका इसमें अच्छेइट्ण और फॉर्ट ये आपके राइट आंसर अगला कोशन देखते हैं मिल्सित की शुट में सबक्रूप कर और ओल्यार शनतर है लेट हैं इसाहिश होती है उनके हमें क्या फी ट्रॉट है उस्य। है इत टो उसी पर गार को शेटा है सुन नोरा है कि जी रो ट् strengthen लिएज बताने रहे ब्यान तो पहला कुशन पढ़ेंगें पिछली फसल के अवसेसों को जिलाए बिना गेहों की बवाई संभव हो है हाँ ठीक है चावल की नई पोद की नडशरी बनाए बिना धान के बीजों का नम रदा में सीधे रूपन संभव है देकि ये भी ठीक है और मरदा में कारबन प्रतक्र संभव है तो इस परकार के जो कॉश्चन होते हैं वे लगबग ठीक होते हैं तो इसका जो राइट आंसर है वह वन टू और थरी तीन है तो डी इसका राइट आंसर है और बाकी आपको पता होना जाए कि सुन जताएगा और क्या बैनिफिट है अगला कोशन है देखिए किर कंसप्ट पर दारित कोशन पूशता है लगबग इसमें जो रेस होता है 60-70% जहां तक मुझे लगता है कंसप्ट पर दारित होता है पैटन और लगबग 30-40 इसमें कुछ factual डेटा इसमें पूशते हैं ठीक है तो इस हिसाब से में तयारी करनी होती है और इसमें पूछा है क कि क्या लाब है देखें पूरा कंसेप्ट है कि पहला स्टेटमें अगराब पढ़ेंगे सिचाय जल्की छार्यत का नियंत्रन संब्व हो है सेकंड रोग फोस्वेट और सभी अन्य फास्फोरेट फोस्पेटिक उर्वर्गों का सफलता के साथ अनुप्रयोग संब्व हो है थार्ड पोदों के लिए पोसक बड़ी ही मातर में सुलब की जा सकते हैं और फोट पढ़ेंगे रासाइनिक पोसकों के निक्षालन में कमी संब्व हो है तो देखें जो सिचाय जल्की छाय रहता का निंत्रन संब्व हो है तो पहला स्टेटमेंट आपका ठीक है तो सबसे पहले जो में पहला ठीक है तो हम पहले देखते हैं तो ए बी और सी में डी में ने तो डी को एलिमिनेट कर दीजिए देखें वन थर तक हम पहुंच गया है अगर आप पढ़ेंगे थर वाला स्टेटमेंट की पोदों के लिए पोसक बड़ी ही मातर में सुलब के जा सकते है पोदों की बात करकिये और फटीकेशन के यह बैनिफिट है थर भी स्टेटमेंट ठीक है तो फरस्ट यौर थर थर इस्टेटमेंट में आपका आना चाहिए तो और से बड़ी में और सी में पर आपका ठीक नहीं है तो फ़र्ड और फौर्थ अगला कोशन देखते हैं भारत के संद्रम में निमलेखित में से किन पतितियों का पारितंत्र अनुकूल किड़सी माझा जाता है देखे चार स्टेटमेंट पारिस्तिकी अनुकूल किड़सी किने मान जाता है देखे फसल विदिती रूपन, सिम आधिक्या, 1070 मीटर का परिय औरत्बारदर किरसी ठीक है तो परिस्ति के निकूल किन पतितियों को माने जाता है तो इन ज़िए सब पतितियों को लिए। अगला कोशन भारति किरसी का ठीयास किसमें लिखाता तो अम हम्य सरंधवा राई आंसर है टी अगला कोशन देखते हैं कि भारत को बैस किर से प्रदेश सबमाट गया है, ठीक है, भारत को dein सब्स्यति प्रश्ण के प्रदेश से जादा है, तो रहखंग समय तो हम्न exhort है, कवर्षा हस खरके, हम्री जादा एको पता आप को पता है तो उसको कर सकते हैं अदरावाइस आप दे में सॉस्ण करने के नहीं होते हैं यह आपको भी पता है सब्सक्रै ये सबस्ट बहुत है अब थ Christians Community सबलात है बहरत को 15 किर से जलवाई हुआ वर्गरित किया गया है तो 20 के जंगा 15 है ठीक है तो तीनों स्टेटमंट आपके कल लाता है कितनी सारी जो जो जोग्रफी में बहुस सारे करता भी नहीं है अगला कुशन देखते हैं कि देश में एग्रो एकोलोजिकल छेतर है तो कौन सा है तो 20 राइट आंसर है 20 अगला कुशन है भारत में एग्रो एकोलोजिकल जोन्स की कुल संक्य कितनी है तो बीस अगला कुशन देखते हैं भारत की स्विस्क पेटी की अर्थवेस्ता परधान ते किर से अधारित है इसमें दित्य हरित करानती के लिए बहुत छमता है तो यह दोनों ठीक है लेकिन इसकी सही व्याख्या नहीं करता है तो बी राइट आंसर है तो अगला कुशन देखते हैं भारत की खाद्यम पोशन सुरक्षा के संद्रम में विभिन फसलों की बीज परतिस थापंदरों को बढ़ाने से भविश्य खाद उत्पादान लक्ष बढ़े विस्तरित कारेंवन में क्या बात देता है ठीक है दूंझे थीन स्टेट्मेंट आपके सामने है तो मैं बताना हैं कि तोकोई भी रास्टे बीज निती człवा सीолोंक्यों की एद्ध्यान किलिच से फसलों की रोपन सामगरियों और सब जोगे गुणता वाले वीजों के पूरते में कोई सहभागिता नहीं है ने जी कंपनी होगी तो सेकंड भी आपके लट हो जाएगा हमारे आपर और कोई भी सहभागिता नहीं है निजी शेतर की तो यह तो गलता है फास्ट और सेकंड गलता है थर्ड स्टेटमंट ठीक है अगला कोशन बढ़ता है देश में परत्थम किरसी विस्विदाली सापना किस वर्स हुई थी तो 1960 में ती राइट आंसर है देश का पह देश में परत्थम किरसी विस्विदाली के रोमने स्कावद भटन पत्त नगर में किया आता है ना तो गोगभीन भल्लब पंत किरसी प्रोधोदी की विस्विदाली है तो यह नाम है कि कहाँ पर है मेरट में अगला कोशन है भारत में पर्थम किरिसी विजदाले के सापना कवी थे तो 1960 में तो B राइट आंसर है अगला कोशन है यदि खाद द्यानों का सुरक्षित संग्रह सुनिशित करना हो तो कटाई के समय उनका आधरता आंस कितने प्रतिसत से अधिक नहीं होना चाहिए तो 14 परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए तो राइट आंसर है अगला कोशन है भारत में भूमी उप्योग वरिकरन का सन्यकट निरूपन निमलीकित में से कौन सो सही है तो D सही है ठीक है तो करन्ट फिरिम में थाए देखिए लिखा है जिसका कोई महतर नहीं कोशन का अग अगवार ऑंका क्म事 मम् मौसमौ में दो फसल उगांगे तभी करिसी में यूगम पैदावार को बढ़ावावा मिलेंगा तो राइट उर आंसर कुन जा पसुपालन भी कह जा रहा है और जा आएनिया फसल भी वह जा रही है तो इनमें देखेंगे आप पहला नगदी और खाद्य दोनों सश्यों की साथ साथ खेती गलत दो या दो से अधिक सश्यों सश्य को मतलब कि किरिशी का पैटन को एक खेत में वह आना सी पसुपालन औ और साथ में किरिशी भी करेंगे फसल उगाएंगे ठीक ना सस्यों मतलब फसल फसल तो सी इसका राइट अंसर है अगला कोशन है मिस्रित किरिशी में संब लिते हैं तो विबिन फसलों को योजनब तरीके से उगाना बी रभी एं खरीब फसलों को साथ में वाना सी कई तरह कड़ा कि अगाना तता सुपालन भी करना तो इसके इसका राइत आंसर रिसमें वह सम लेते और क्या तरीके अपशील भी आपके सिद्धार्ण कर बाधा कॉष्ण निम्न राज्यों inom में कडियो착 का पर्तिस्थ काफी ज्यादा है तो सभी में कर सी किरसी नहीं होती है और आपको पता है सिखकिंतव दोस्तों एक पहड ही छहतना तो had नहीं है अग्ला क्योंट में सी द्नी unfortunately से देख'll स्थ है इसक्ति तरफustom की विविद्ता और बड़े खेतो कि backstory दो bragan तो इसमें से देखें निम्न में से एक भारती किर्सी की विसेश्था नहीं है यह पूछा है देखें प्रकृति पर अर्धिक निर्वड़ता तो यह तो विसेश्था है उत्पादक्ता का निम्न इस्तर यह भी विसेश्था है आपका फसलों की विवित्ता ये भी है लेकिन बड़े खेतों की प्रधानता ये नहीं है तो राइट आंसर कुम सा है D अगला कोशन है भारते किर्सी में निम्न उत्पादक्ता का कारण क्या है तो आफ सकता से अधिक लोगों का किर्सी कारण में लगा रहे हैं न ये तो है चीकर ना बी पड़ेंगे जोत का छोटा कारोना सी उत्पादन की पिछिडी तरक्नीक और डी पड़ेंगे उप्रोग सभी तो ये सभी निम्न उत्पादक्ता के कारण है देखें बहुत सिंपल कोशन है तो राइट आंसर है अंगला कोशन है पारंपरी खेती के आदोनिक व्यग्यानी खेती में रुपांत्रण में हरित क्रांती की तक्निक की महत्पुन भूमिकर रही है कारण इसमें सामाजिक परियावरने लागत समलित नहीं होती है तो देखिए ए और बी देखें दोनों ठीक है लेकिन इसके व्याख्षा सही नहीं करता है तो बी राइट आंसर है क्योंकि पारंपरी खेती के आदोनिक व्यग्यानी खेती में रुपांत्र में हरित क्रांती की तक्निक की महत्पुन भूमिकर रही है ठीक है देखिए यह तो कंसेप्ट पूरा और भी भी ठीक है आरवाला इसमें सामाजी के परियावने लागत संब्लित नहीं होती है हरित करांती में अधीक साधिक और वरोकों का प्रियोग करेंगे नई-एटेक्निक का प्रियोग करेंगे उसके माध्यम से फसलों को गाएंगे तो कहां इन चीजों का ध्यान में रखा जाता है तो ए और आर दोनों ठीक है लेकिन इसकी सही राक है नहीं करता है अगला कुशन देखते हैं निमलिखित में से कौन सा बारते किरसी की निम्न उत्पादक्त का कारण नहीं है देखें चार भारत में चालों जोतों का सबसे बड़ा उसत आकार है तो राजिस्थान में राइट आंसर है अगला manner बारत Мें किर्ची को समझा जाता है तो भारत में किर्ची को जीवा को साधन सम्झा जाता है मतलब जीवी का कमाने ईची अधन तो मोटार एक औरम है यह इसका है यह अगला कोशिए न सथ statement कौन सा ठीक है तो पहला पढ़ेंगे भारत में दालो खेती के अंतरगर्ट आने वाला लगबग 90 परतिसत शेत वड़सा द्वारा पोसित हैं बी पिछले दो दस्कों में राज्टर इस्तर पर खेती किये जाने वाले कुल खेतर में दालो का भाग दोगुना हो गया है विस्व में कुल 9 में होने वाली चावल क्या एव ओऴ्भाब ragष भारत में दी भारत में होने खेति के कुल खेतर में लगबग 34 प्रतिसत थेंगे चावल खेती होती हें तो इसमें राइट आंसर दोस्तों यह है जबकि बी सी डी राइट नहीं है ठीक है आगला कोशन देखते हैं कि भारत में रसायनिक उर्वरकों के दो बड़े उपभुखता है तो रसायनिक उर्वरक के सबसे ज्यादा स्माल कौन से दो स्टेट करते हैं उत्तरप्रदेश और आंद्रप्रदेश तो राइट अंसर है डी डी खाद वाली फस्लों में से किस में नाइट रूजन की मात्रा सरवाधिक पाए जाती है तो यह यह उससे के बहुत है तो लोबिया तो लोबिया बहुत इंपोर्टेंट है तो आप ज्यान में रखना है लोबिया अगला कोशन है संतुलित उर्वर्वक परियोग किये जाते हैं उत्पादन बढ़ाने के लिए खाद्य की गुण्वत्ता उन्नत करने हैं तो भूमी की उत्पादक्ता बनाए रख अगला कोशन है पुनर भर्ण योग्या भूम जल संसादन में सबसे संपन नाजे देखें जो हमारे प्राकर्तिक संसादन है उसमें जल संसादन बहुत इंपोर्टेंट है हर साल यह क्या दो कोशन इससे आते हैं एक्जाम में तो इसको आपको अच्छा से करके जाना है हर स पूछता एक्जाम नर चाई यूपी एस्यों चाई यूपी पीस्यों तो सबसे यादा संपन नाजे कुन सा है तो यूपी अस्तरपड़देश अगला कोशन है निमलिखित राज्यों में से कौन भारत में ठेकेदारी किरस्यों को लागू करने में अगर नहीं है तो पंज है तो यह पढ़ेंगे आप जैवी खेती में बागवानी प्रजाओर बी बागवानी तता पुस्प किरसी पर ध्यान केद्रित करते समय कीट नासकों और रसानिक उर्वड़कों से बचाओ सी समयकित किट प्रबंदन समयकित पोसक पधार्थ आप उड़ती में समयकित प्र और फियरट हारुशार और पारदी लेटा रसे पर बंदन समयकित पोसक पधार्थ आप उड़ती एक lucky प्राकरतिक संसादन पर बंदन तो सी राइट आणसर है अगला कोश्य ना भारते कीडिसी पर वैस्विकरण के परभाव के संदर में निम्लिखित में से कौन सी व्याख्या सत्य देखे चार ओप्सन आपके सामने आपको बताना है कि वैस्विकरण के परभाव के संदर में निम्लिखित में से कौन सी बार ठीक नहीं है तो जलवाई की बी सी और डी ये राइट आंसर है अगला कोशिन है निम्लिखित में से कौन सा एक बीज ग्राम संकल्पना सीड विलेज कुंसेप्ट के परमकुद्यस को सरवत्तम मंदन करता है देखिए जिस साल एक कोशन पूछागा है तो साल कहीं न कहीं है प्रोग्राम सुर्ख्यों मे कि साल को अब लिए प्रोथसाहित करना और उन्हें दूसरों से बीज खरेदने के लिए हत्त वतसाहित करना देखिए पहला स्टेटमंट आपका बिल्कुल गलता है कि और उनके द्वारा दूसरों को सम्मूचित समय पर तथा वहन करने योगय लागत में गुण्वत्त युक्त बीज उपलप्त कराना देखेंगे कि पड़ेंगे आप कुछ ग्रामों को अनन्य रूप से परमानित बीजों के लिए उद्धिश्ट करना देखेंगे बहुत ही पोजिटिव स्टेटमेंट है गुण्वत्त युक्त बीज है वहन करने योगय लागत पर उपलप कराना है उन्हें परिक्षिशन देना है किशानों को तो बी स्टेटमेंट बहुत ही पोजिटिव है तो राइट आंसर है बी रहे तो इसतरह से हमें कुछ कॉश्चन को जो कंसेफ्ट बदारित हैं ऊंको ध्यान चे परढ़के करना होता है जो कैंते हैं और अगला कोश्चन के एक को बहुत क्युसां तो तो बताना है कि सल्क्षण क्शिं अगर आपको सरक्षं क्रसी के बारे में पता है तो आप इसका भी न्यून्तम जोत को अपनाना, बागानी फसलों खेती का परिहार, फॉर्थ पढ़ेंगे मर्दा धरातल को ढखने के लिए फसल अवसिस्ट का अपयोग, और पांच पढ़ेंगा विस्थानिक एं कालिक फसल अनुक्रमन, फसल आवरतनों को अपनाना, देखे अगर आप फ मर्दा धरातल को ढखने के लिए फसल अवसिस्ट का भी हो, जो आपके फसल है, हमने काट लिया है, उससे हम ढख देंगे, उससे वरकता बढ़ेंगे, तो सैकंड और फॉर्थ आपका ठीक है, है ना, देकि सैकंड और फॉर्थ ठीक है आपका, अब यह आपका बेसक फस्ट ठीक है, तो सैकंड फॉर्थ ठीक है, तो सैकंड फॉर्थ बिल्कुल ठीक है, और यह दोने एक साथ आएंगे, तो सैकंड फॉर्थ तो देखे, ए में तो नहीं है, बी में है, सैकंड और फॉर्थ, अगले देखते हैं, देखे, सी में है, और डी में नहीं है, तो बी और सी कर Yeah ले बागानी फसल को मक्या Васीम Ao फीक यह तो सेकंड्स फोर और फ्यक है और सेकंड्स प्रयूट पेशन है तो इस तरह से हमें कोशन इस प्रकार कोशन को टैकल करना उता था यूपसी में बहुत सारे कोशन कंसेप्ट वाले होते हैं करने होते हैं तो इस वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छी लेगे तो प्लीज लाइक करें अगली वीडियो मिलता है थैंक यो फॉर वाचिंग